एमपी के शिप्पुरी में एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है ग्राम ब्राई में उचित मूले की दुकान से अधिकारियों की मौझूदगी में ग्रामीर्ण राशन के कट्टे लूट ले गए प्रिशासनी का धिकारी सरकारी राशन को लुटते देखते रहे ग्रामीर्णों ने दुकार्न के तौल काटे और मशीन भी तोड़ दी प्रिशासन की टीम ने पुलिस से सुरक्षा के लिए कहा था लेकिन जब दुकान खुली तो कोई भी पुलिसकर में वहां नहीं पहुंचा और लूट पार्ट मच गई जानकारी के अनुसार बदरवास अनुविभाग की ग्राम बारई में ग्रामीर्णों को राशन नहीं मिल पा रहा था इस समस्या को लेकर ग्रामीर्ण मंगलवार को कलेक्टरेट परिसर स्थित जिला खाद एवं आपूर्ती विभाखे कार्याले पहुंचे और प्रदर्शन किया ग्रामीर्णों का कहना था कि बारई में केंद्र सरकार द्वारा जारी किये गए निशुलक ग्यहों दुकान को मिल गया है लेकिन हमें नहीं दिया जा रहा है खाद एधिकारी ने उन्हें आश्वासन दिया कि हम शिपूरी से एधिकारी भेजेंगे और वे वहाँ पर राशन का वितरन कराएंगे इसे लेकर गाओं में मुनादी हो गई कि बुधवार को राशन बटेगा जैसे ही दुकान खुली तो लोगों की भीड वहाँ पर तूट पड़ी बिना पर्ची और फिंगर लगाए लोग वहां से ग्यहूं और चावल के कटे उठा उठा कर ले जाने लगे ग्रामीन संख्या में इतने अधिक थे कि वहां के अधिकारी और करमचारी उन्हें रोक नहीं पाए वहीं इस मामले में फूड अधिकारी का कहना है कि हमने पुलिस की मांग की थी बिना पुलिस की मौजूदगी में राशन बाटना संभव नहीं है पुलिस विवस्था ना होने के कारण दुकान लूट ली गई अब देखना ये होगा कि पुलिस जांच होगी तो कौन इसमें दूशी पाए जाएंगे और ऐसा क्या हुआ कि लोग ग्यहूं लूट कर चलते बने शिपपुरी से भुपेंद्र शर्मा की रिपोर्ट